Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एकदम restaurant style chilli paneer mushroom की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी एंड यमी लगती है खाने में। तो इस रेसिपी को ज़रूर पूरा वॉच करें, इसमें बहुत ही टिप्स एंड ट्रिक्स होंगी जो कि आपको फॉलो करनी पड़ेंगी। तो वीडियो को ज़रूर पूरा वॉच करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया हुआ है मशरूम। इन्हें मैंने अच्छे से गुनगुने पानी से वॉश कर लिया है ताकि इसमें कोई भी इम्प्योरिटीज़ हो वो निकल जाए। और साथ ही मैंने यहाँ लिया है पनीर। ये मेरी घर की बनाई हुई पनीर है जिसे मैंने इस तरीके से क्यूब्स फॉर्म में कट कर लिया है। और अब मैं इसे ऐड कर रही हूँ। तीन चम्मच मैंने यहाँ पर कॉर्नफ्लोर का यूज़ किया हुआ है और एक चम्मच मैंने यहाँ पर मैदा का यूज़ किया हुआ है। इससे हमारी जो पनीर में है वो बाइंडिंग बहुत ही अच्छी आएगी। तो मैं इसलिए इस तरीके से बना रही हूँ क्योंकि आप अगर लिक्विड ज़्यादा जैसे हम बनाते हैं डिप करके उसे फ्राई करते हैं तो उससे कभी पतला हो जाता है या फिर घोल उतना परफेक्ट नहीं बन पाता है। तो इस तरीके से अगर आप बनाते हो तो ये बहुत ही अच्छे से हमारा फ्राई होने के बाद लुकिंग वाइज आता है। तो साथ ही मैंने इसमें ऐड कर दिया है चुटकी भर नमक एंड लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर डाल दिया है। इससे इसके टेस्ट में इन्हेंस आ जाएगा। तो साथ ही अब हम इसे कर लेंगे इस तरीके से कोट और थोड़ा थोड़ा सा पानी यूज़ करके हमने इसमें कर ली है कोटिंग और आप देख सकते हो कितनी अच्छे से ये कोटिंग हो गई है। तो इस तरीके से अगर आप chilli paneer बनाते हो तो रेस्टोरेंट वाले भी जो हैं वो इसी तरीके से chilli paneer बनाते हैं, क्योंकि घोल वाला जो है उसमें कभी-कभी दिक्कत आ जाती है, वो या तो चिपक जाते, बहुत पतला हो जाता है तो जाकर पैन में चिपक जाता है, या फिर बहुत ही मोटा हो जाता है तो उसकी लेयर जो होती है वो मोटी हो जाती है तो खाने में उतना टेस्टी नहीं लगता है। और उसी तरीके से जिस तरह हमने पनीर में कोटिंग की हुई है उसी तरीके से हम यहाँ मशरूम में भी कोट कर रहे हैं। सेम इन क्वांटिटी में मैंने यहाँ पर तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर, यानी आप यहाँ पर कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हो या फिर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप अरारोट पाउडर भी ले सकते हो। और उसी के साथ मैंने जो जो इंग्रेडिएंट्स उसमें डाले हुए थे मैंने सेम इंग्रेडिएंट्स इसमें भी ऐड कर दिया है। और इस तरीके से मैं इसे टॉस कर दूँगी ताकि जो है ये सभी अच्छे से कोट हो जाए मशरूम में और उस ताकि हम इसे फ्राई करें तो बहुत ही अच्छे से हमारे मशरूम में जो है एक अच्छी सी कोटिंग लेयर आ जाए। तो चलिए अब हम इसे करते हैं फ्राई। फ्राई करने के लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पर पैन में डाल दिया है ऑयल और ऑयल डालने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी मशरूम। और आप किसी भी तरीके से मशरूम को उल्टा सीधा किसी भी तरीके से रख करके इसे फ्राई कर सकते हैं। बस आपको चारों तरफ से इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो बस हम लो टू मीडियम फ्लेम पर अपने मशरूम को अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि मशरूम जो है।
सेवेंटी परसेंट तक इसी में हमें फ्राई करते टाइम ही कुक हो जाए। तो बस हम इस तरीके से दोनों साइड से इसे उलट पलट कर इस अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए मशरूम जो है वो देखने में कितने यमी लग रहे हैं। अभी ही देखने में ये बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। तो चलिए मैं इसे कर लेती हूँ डिश आउट। उसके बाद मैं इसी पैन में अगेन फ्राई करने वाली हूँ यहाँ पर पनीर, जिसे मैंने ऑलरेडी कोट करके रख लिया है। तो बस मैं वन बाई वन यहाँ पर सारे मशरूम को निकाल लूँगी। और आप देख सकते हो देखने में ही ये कितने क्रिस्पी लग रहे हैं। तो इसकी जब हम chilli paneer या Chilli Mushroom बनाने वाले हैं तो वो कितने टेस्टी एंड यमी लगेंगे। तो चलिए अब इसमें हम फ्राई कर लेते हैं पनीर को भी। इसी तरीके से आपको लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। और फ्रेंड्स अगर आप इस तरीके से chilli paneer बनाते हो तो आ, आपकी फैमिली को ज़रूर पसंद आएगा और बिल्कुल Restaurant style में आपको ये chilli paneer बन के मिलेगा अगर आप पूरी रेसिपी को फॉलो करते हो तो। तो इस तरीके से आप ज़रूर एक बार ट्राई करके देखें और मुझे अपना फीडबैक दें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी एंड आपकी जो रेसिपी बनी वो कितनी अच्छी बनी। तो आप मुझे इसका फीडबैक ज़रूर से ज़रूर देना। तो बस वन बाई वन करके मैं इसी तरीके से अपने इस पनीर को भी फ्राई कर लूँगी और उसके बाद हम चलेंगे अपने chilli paneer बनाने के अगली प्रोसेस पे। इसमें मशरूम आप ऐड कर दोगे chilli paneer में तो और भी इसका स्वाद जो है वो बढ़ जाता है और मशरूम जो है वो खाने में बहुत ही हेल्दी होता है, तो आप इसे ज़रूर इस तरीके से बनाएं। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पर ले लिया है हरा प्याज, उसे मैंने इस तरीके से बारीक चॉप कर लिया है और इस तरीके से मैंने लिया है शिमला मिर्च, जिसे स्क्वायर फॉर्म में मैंने इस तरीके से कट करके रख लिया है। देन मैंने यहाँ पर लिया हुआ है अनियन, जिनके पेटल्स को मैंने इस तरीके से अलग कर लिया है। ये देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, तो मैंने कुछ इस तरीके से हाफ हाफ पोर्शन में कट करके इनके पेटल्स को अलग कर लिया। और अच्छी क्वांटिटी में मैंने यहाँ पर लिया है लहसुन और साथ ही मैंने यहाँ पर मिर्च एंड अदरक एंड टोमेटो सॉस लिया हुआ है। और देन मैं यहाँ पर ले रही हूँ चिली सॉस। तो हमें यहाँ पर वन प्लस हाफ चम्मच चिली सॉस लेना है और अब हमें ज़रूरत पड़ेगी रेड चिली सॉस की। तो अक्सर दोस्तों रेड चिली सॉस अगर आप घर में रखते हो तो उनका रखे रखे कलर चेंज हो जाता है, तो आप इस तरीके से इंस्टेंट रेड चिली सॉस बना करके तैयार कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर लिया हुआ है एक से डेढ़ चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और उसे मैंने यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच ही पानी डाल करके इस तरीके से इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। तो देखिए बन चुकी है हमारी रेड चिली सॉस। और साथ ही मैंने यहाँ पर एक चम्मच ले लिया है सोया सॉस, जिससे जिससे कि हमारे chilli paneer में एक अच्छा कलर आएगा। और हमें बनाना है ग्रेवी वाली chilli paneer, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ है तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर। और आप अगर आपकी क्वांटिटी chilli paneer की कम है तो आप उस अकॉर्डिंग भी यहाँ पर कॉर्नफ्लोर ले सकते हो, या फिर आप ज़्यादा ग्रेवी नहीं पसंद करते हो तो आप यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच भी कॉर्नफ्लोर का यूज़ कर सकते हो। और इसमें मैंने ऐड कर दिया है विनेगर, ताकि हमारी ग्रेवी जो है वो बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार हो। तो ये जो कॉर्नफ्लोर है हमारा, हमारी ग्रेवी को थिक करने का काम करेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर डाला है ऑयल, और ऑयल डालने के बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया है जो मैंने गार्लिक लिया था, अच्छे से उसे बारीक चॉप कर लिया था मैंने और उसके बाद मैंने यहाँ पर उसे फ्राई कर लिया। देन मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है हरी मिर्च एंड जिंजर, जिन्हें मैंने कट कर लिया था। तो इस तरीके से हम एक इसे, और आप जिंजर एंड गार्लिक का यूज़ ज़रूर इसमें करिएगा, ये इसमें एक बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है और चाइनीज़ फ्लेवर, चाइनीज़ खाने में आपको ये फ्लेवर चाहिए ही चाहिए होता है, तो आप इसे स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा। देन मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है अनियन एंड कैप्सिकम, जिन्हें मैंने इस तरीके से कट कर लिया था, मैंने आपको पहले ही बता दिया। तो बस अब हम इन्हें करेंगे फ्राई और इन्हें उसके साथ ही मैंने यहाँ पर डाल दिया है सॉल्ट। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर सॉल्ट ऐड कर सकते हो। मैंने अभी यहाँ पर थोड़ा सा सॉल्ट डाला है ताकि सब्जियाँ जो हैं वो फटाफट से कुक हो जाएँ और हम फटाफट से अपनी सब्ज़ी बना करके रेडी कर लें। और उसके साथ मैंने यहाँ पर डाला है एक चम्मच भर करके आ, काली मिर्च पाउडर, कुटी हुई काली मिर्च डाली हुई है। ये चाइनीज़ खाने में आपको ये काली मिर्च का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा मिलता है, तो आप काली मिर्च यहाँ पर ज़रूर से ज़रूर डालिएगा। तो उसे डालने के बाद मैंने इस तरीके से इसे मिक्स कर दिया है और अब मैं यहाँ पर ऐड करूँगी अपने सॉसेस जो मैंने आपको दिखाए हुए थे। तो मैंने यहाँ पर tomato sauce and soya sauce, chilli sauce and red chilli sauce जो मैंने बनाया हुआ था पेस्ट से, वो भी मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी। काश्मीरी लाल मिर्च से जो मैंने बनाया होता वो यहाँ पर इसे एक अच्छा कलर देने का काम करेगी और इससे तो जो टेस्ट में है थोड़ा सा फ़र्क आता है। तो सभी सॉसेस मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है और सभी को मैं इस तरीके से करूँगी स्टर ताकि अच्छे से जो है वो हमारे अनियन एंड कैप्सिकम जो है वो कुक हो जाए। हमें अनियन एंड कैप्सिकम को बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, फिफ्टी परसेंट ही हमें इसे कुक करना है, क्योंकि अगर ये बहुत ज़्यादा कुक हो जाते हैं तो वो खाने में बिल्कुल भी नहीं अच्छे लगते हैं। तो बस अब मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है मशरूम एंड पनीर को और इन सभी को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पर डालूँगी जो मैंने कॉर्नफ्लोर की प्यूरी बना करके रेडी की हुई थी, मैं यहाँ पर इसे थोड़ा सा ऐड करूँगी। और आप अगर ज़्यादा थिक रखना चाहते हैं तो आप उस अकॉर्डिंग डालिएगा। मैं यहाँ पर बनाने वाली हूँ ग्रेवी वाली chilli paneer, तो अब मैं यहाँ पर इसे पूरा ऐड करूँगी। अगर आप थोड़ी सी ग्रेवी पसंद करते हो या फिर आप इसे स्टार्टर के तौर पे खाने वाले हो तो आप यहाँ पर ग्रेवी मत ऐड करिएगा, आप इस कंसिस्टेंसी पर भी इसे निकाल सकते हैं या फिर गैस अपना ऑफ़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मेरी chilli paneer ग्रेवी बन करके रेडी हुई है। मैंने इसमें पूरा जो है वो ग्रेवी बना करके जो मैंने बनाया था उसे ऐड कर दिया है। तो ये देखिए दोस्तों कितनी यमी एंड डिलीशियस हमारी chilli paneer बन करके हो चुकी है रेडी। तो आई होप आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। एंड तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा। एंड अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलिए एंड नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी टैप कर दें ताकि मेरी अगली आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो बाय बाय दोस्तों, take care, have a nice day.